सो, सबसे पहले आपको V N editor play store से डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। डाउनलोड करने के बाद आपको इसे ओपन करना है। फिर आपको यहाँ पे प्लस का आइकन दिख रहा है, उस पर आपको क्लिक करना है। फिर आपको न्यू प्रोजेक्ट का ऑप्शन पे चल जाना है, ठीक है। एंड यहाँ से आपको फ़ोटोज़ वाले सेक्शन में आके फर्स्ट फ़ोटो यहाँ से सेलेक्ट करनी है। जो फ़ोटो आप स्टार्टिंग में रखना चाहते हैं वो फर्स्ट एक फ़ोटो यहाँ से सेलेक्ट कर लेना। फिर लास्ट में आना, ये वाटरमार्क को सेलेक्ट करके डिलीट कर देना। फिर आपको यहाँ से बैक आना है, फिर save the project and exit पे क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पे प्रोफाइल का ऑप्शन दिख रहा है, उस पर आपको क्लिक करना है, सेटिंग पे जाना है, प्रेफरेंसेस पे जाना है, डिफ़ॉल्ट फोटो ड्यूरेशन पे क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ से इसकी ड्यूरेशन रखनी है ज़ीरो पॉइंट वन टू सेकेंड, ठीक है, इतना रख देना। एंड फिर आपको यहाँ से क्या करना है, फिर से बैक आना है, ठीक है। सो बैक आने के बाद आपको यहाँ पे फिर से ये जो होम का ऑप्शन है उस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। एंड जो प्रोजेक्ट हमने एडिट करा था उसको फिर से हम यहाँ पे ओपन करेंगे, टॉप में रहेगा। फिर लास्ट में आएंगे, प्लस के आइकन पे क्लिक करके वीडियोज़ एंड फोटोज़ पे जाएंगे। फिर फोटोज़ वाले ऑप्शन में आकर आपको यहाँ से सिक्सटी फ़ोटो सेलेक्ट कर लेने हैं। ज़रूरी नहीं सिक्सटी फ़ोटो, आप कम भी कर सकते हो, ट्वेंटी, फोर्टी, फिफ्टी, सिक्सटी, जितना आप चाहो उतना यहाँ से फ़ोटो सेलेक्ट कर लेना। तो मैं कर लेती हूँ। सो देख सकते हो टोटल सिक्सटी फ़ोटो मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब नेक्स्ट के ऑप्शन पे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगी। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो हमारा पूरा सिक्सटी फोटो इसमें इंपोर्ट हो गया है। थोड़ा सा ये टाइम ले लिया क्योंकि ज़्यादा फोटो। चलो तब तक स्टार्टिंग में आते हैं, म्यूज़िक पे जाएंगे, फिर से म्यूज़िक पे जाएंगे, माई म्यूज़िक के ऑप्शन पे जाएंगे, फिर एक्सट्रैक्ट फ्रॉम वीडियो के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ से उस वीडियो को सेलेक्ट कर लेंगे जिसकी ऑडियो चाहिए। तो मेरे telegram channel पे आपको मिल जाएगी। फिर सेलेक्ट करके सेव कर लेना, उस वीडियो के जो ऑडियो मिलेगा यूज़ पे क्लिक करके ओके कर देना। सो हमारा ऑडियो भी इसमें लग चुका है। अब जो हमारी फ़ोटो है फर्स्ट वाली, उसकी ड्यूरेशन हम फिक्स करेंगे। तो आपको इसको 4.45 सेकेंड तक रखना है। आप देख सकते हैं कॉर्नर में भी दिखता है एंड जो हमारी फ़ोटो है उसका लेफ्ट कॉर्नर में एकदम नीचे में भी दिखता है। तो इसकी ड्यूरेशन आपको 4.45 सेकेंड तक रखनी है, ठीक है। बाकी तो हमने सेट करा ही है, ठीक है। सो ये करने के बाद आपको थोड़ा अच्छे से ये ध्यान से कर लेना। फिर से आपको स्टार्टिंग में आ जाना है एंड ये टेक्स्ट का ऑप्शन दिख रहा है, उस पर आपको क्लिक करना है टेक्स्ट पे। एंड इसमें आप जैसे क्लिक करोगे टेक्स्ट पे, यहाँ पे आपको टाइप कर देना है 2023 in 60 photo या फिर जितना भी फ़ोटो आपका है। फिर यहाँ से आप उसे कस्टमाइज कर लेना एंड जहाँ पे आप इसे रखना चाहो स्क्रीन पे उस पर प्लेस कर देना। एंड इसकी ड्यूरेशन भी हमारी फर्स्ट फ़ोटो जहाँ तक है वहीं तक इसको रखेंगे, ठीक है। सो ये करने के बाद हमारा जो ये वीडियो है पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब आपको सिंपली ऊपर एक्सपोर्ट का ऑप्शन दिख रहा है, वहाँ से इस वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेना है।